आईए दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल जिसका नाम है उक्टोपैड मेनिया बना लेते हैं बहुत सुन्दर ढपका पैच यहां मैं आपको बताने वाला हूँ कम से कम चार से पांच पैटरन अलग-अलग जिससे आप ढपको बहुत अच्छे से बजा सकते हैं किसी भी गाने में चाहे वो थोड़ा फास्ट हो या सिलो हो और यहां पर मैंने सुरका भी जो है यूज किया है एक आपको स्केल भी मिल जाएगा उस स्केल को आप गाने के स्केल के साथ मिला सकते हैं और बहुत ही अच्छा उससे आपको लुक आएगा तो आएए फटा पैड मेनिया और चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो सबसे पहले एक कमेंट लाइक और शेयर जरूर कीजिए आईए बना लेते हैं उस पैच को आईए दूस्तो अब हम लोग समझ लेते हैं पैटरन नमबर वन जो बहुत सिंपल सा है आप देखिए यहां मैंने सुर लगा रखा है अमारे पैच के अंदर देखिए जो अलग से आपको सितार की आवाज आ रही है यह हमारे पैड में ही है तो आएए सुरू करते हैं सबसे पैटरन जो हमारा पहला रहेगा वो हमारा नीचे फोर्थ कॉलम में ही है कैसे देखिए यह हमारा हुआ पहला पैटरन अब हम लोग दूसरा पैटरन बजाते हैं जिसके अंदर हम इस पैच को लेंगे जो अभी हमने बजाया है और जश्ट उसके बाद उपर इन जो हमारे जो अलग-अलग एल बारा में कॉंगोट के सुर लगे हुए हम उसको भी लेंगे किस तरीके से देखिए यह हमारा हुआ दूसरा पैटरन अब हम यहां पर तीसरा पैटरन लेंगे जिसके अंदर यह वाला उपर वाला कॉलम आएगा इसमें मैंने घड़े की चांटी को घड़े जो उता है हमारा घड़ा उसको मैंने लगा रख है तो आईए देखिए यह हुआ हमारा थर्ड पैटरन यह भी बहुत गानों में आपने बजता हुआ देखा होगा आईए अब हम बजा लेते हैं कुछ अलग बहुत अच्छा सा पैटरन जो जादतर आपको भजनों में सुने आई देता है जब कोई कोमेंटरी करता है या सिंगर बीच बीच में तो हम लोग बजाते हैं किस तरीके से यह पैटरन बहुत चलता है हमारा अब हम आ जाते हैं एक अलग सा ही पैटरन है हमारा उस पर कि जिसमें हम लोग पूरे पैच को मिला के बजाएंगे किस तरीके से हेखज बाले के लाएंगे और अब हम लाश पैटरन मैंने चार बतायते पाच बतायते यह कौर मुझे थोड़ा से याद आता है तो हम उसे देख लेते हैं सबसे सिंपल जो ढब बसती है वो इस तरीके से करका आता है से लो भषर को ढबता है छोमब नचोद हैं। दोस्तो इस तरीके से ये रहता है हमारा बजाने का पैटरन अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो अगर आपका कमेंट आएगा तो मैं जरूर आपको इस पैच के एडिटिंग दूँगा और अलग अलग पैटरन को बजाने का तरीका भी मैं वीडियो में बताऊंगा तब तक के लिए बने रहे हमारे चैनल पर जिसका नाम है ऑक्टोपैड मेनिया